हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? neetwithkanu में आपका स्वागत है। आज हम एक और नई वीडियो लेके आए हैं। आज हम आपका दिन प्लान करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने बताया था आपको प्लानिंग करनी है, strategy बनानी है, timetable करना है, सब आपके लिए तैयार करके दूंगी, आप करने वाले बनो। morning से नाइट तक का आपका क्या रूटीन होना चाहिए, कैसे आप आगे बढ़ने चाहिए इस टाइम पे जो टाइम चल रहा है, नॉट फॉर neet ओनली, चाहे जेई है, बैंक है, neet है, governmentexam है आपका, कैट है, गेट है, कोई सा भी एग्ज़ाम हो, ये morning से नाइट का रूटीन ऐसा होता है कि हर कोई इसको फॉलो कर सकता है। आगे आप देख पा रहे हो, टाइटल से ही आपने देख लिया होगा कि आज हम एक 24 आवर productiveness शो करेंगे अपने इस timetable के थ्रू। ये जो हमारी strategy होती है एग्ज़ाम Crack करने की, डेली अगर आप ये 24 आवर productiveness वाला सीन करते हैं तो आपको बहुत ईजी रहता है। सबसे पहली चीज़ जो आती है, first and foremost thing is alarm. आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, मैं नहीं कह रही हूँ सुबह 4 बजे उठ के पढ़ना शुरू कर दो। आप नाइट आउल हैं, आप अर्ली राइजर हैं, अर्ली बर्ड हैं, all up to you, but for being in any study format make sure you wake up at least at 5:30। 5:30 तक आपको उठ जाना है, मैक्स टू मैक्स 6 कर लीजिए, बट 6 बजे अपने बिस्तर से नीचे उतर जाइए। और ऐसे नहीं कि अलार्म लगाया हमने 5:30 का, फिर 10 मिनट बाद बजे, बजेगा, फिर हम उसको ऑफ करके फिर सोएंगे, ऐसा नहीं करना है। एक अलार्म रखो और वो जो अलार्म है ना उसको बंद करके नहीं सोना है, उसके बजते ही उठ के नीचे खड़े हो जाओ। अलार्म बजा, नीचे खड़े होके बस, फिर नहीं। वो जो 10 मिनट की नींद होती है ना, वो कहने की होती है, उसके बाद आप लंबा सोते हो। सुबह सुबह की नींद बहुत प्यारी होती है, मैं भी समझ रही हूँ, बट उससे प्यारी नहीं होगी जो आपको वो नींद सेक्रीफाइस करके सीट मिलेगी, जो government पोजीशन मिलेगी, जो government सर्विस मिलेगी, जो government कुछ भी मिलेगा, उससे प्यारी नहीं होगी। अलार्म बंद करते नीचे उतरे। Second step is get ready. Get ready किसके लिए?
पूरे दिन के लिए अपने। सबसे पहली चीज़, आप उठे, अलार्म बंद करते ही सीधा आप वॉशरूम गए, साथ के साथ आप मुंह धो लो। You wake up by your alarm, you get fresh by washing your face. आपकी आंखों में अभी भी नींद रहेगी, आपकी आंखों में तब तक नींद रहेगी जब तक आप उनको ठंडक नहीं दोगे। ठंडे ठंडे पानी से मुंह धो लो, थोड़ा सा लगेगा, अभी सर्दियाँ हैं मुझे पता है, थोड़ा सा आपके फेस पे ऐसा पानी पड़ेगा और आपको लगेगा नहीं ये नहीं करना चाहिए, नहीं हो सकता है। सबसे पहले ब्रश कर लो। ब्रश करते ही आपको एक फ्रेशनेस फील फील होगी। टाइम वेस्ट नहीं करना है, साइड बाय साइड अपना पानी गर्म करने रख दो। You have a habit of making coffee in the morning, you have a habit of drinking warm water. पानी गर्म करने रख दो, अपना आप ब्रश करने आ जाओ। ब्रश करो, ब्रश करते हुए क्या होगा, पानी जब मुंह में लगेगा ना आपको यूज टू हो जाओगे, फिर हाथ भी ठंडे हो रहे हैं तो मुंह पर पानी चला जाएगा। आओ वापस आओ अपने स्टडी टेबल पर। क्या करो, सबसे पहली चीज़ प्लानिंग। आपका पूरा डे जो पिछला प्लान है और नाइट बिफोर आपने पूरा प्लान किया, उसको देखो कि आज आपको क्या करना है। जो बुक्स यूज़ में आएंगी पूरे दिन अपने एक पास टेबल पे रख लो। साथ में पूरा दिन का अगर कुछ भी इंपॉर्टेंट काम है जो लिस्टिंग में नहीं रह पाया, जो लिस्टिंग में नहीं हो पाया, उसको लिस्ट कर लो। ये देखो, ये ऐसे एक कोई भी पेपर ले लो, मेरे पास तो ये प्लानर है, यहाँ पर ऐसे होता है टू डू लिस्ट, ठीक है। आपका जो भी आपको इम्पोर्टेंट काम मेंशन करना है और जो भी आपका कहाँ कहाँ से होंगे, ये सब ऐसे मेंशन कर लो आप एक जगह। इससे क्या होगा, दिन भर आपको बेचैनी नहीं रहेगी, आप परेशान नहीं होगे अब क्या करूँ, अब क्या करूँ, अब क्या करूँ। प्लानिंग करने के साथ ही आप पंद्रह मिनट की मेडिटेशन करो। प्लानिंग कर ली, मेडिटेशन। मेडिटेशन क्यों? ताकि आपके दिमाग में सब सबकॉन्शियस माइंड में चला जाए। अभी आपने जो देखा है ना आंखों से, वो पीछे माइंड में पहुंच जाए कि मुझे अब ये करना है, मुझे ये करना है, पूरे दिन भर ऐसे ऐसे करना है। जो आपकी वो पंद्रह दस पंद्रह मिनट की मेडिटेशन होगी ना, वो आपको पूरा रिचार्ज करेगी। Literally it is a boon, a rechargeable therapy for everyone. कर लिया। इन सब में उठने से लेके यहाँ तक के पीरियड में आपको पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे मैक्सिमम।
छः बजे भी उठोगे तो भी छः बीस, साढ़े छः बजे तक आप पढ़ने के लिए तैयार हो। इसके बाद आपको सबसे पहली चीज़ करनी है फर्स्ट कम फर्स्ट। आपको कहा जाता है कि इजी सब्जेक्ट से शुरू करो, नहीं, आप सबसे पहले वो सब्जेक्ट लो जो आपको बहुत टफ लगता है। अभी आपका माइंड फ्रेश है, आप सोचने की क्षमता रखते हो, you are able to think clearly, read clearly, examine clearly. जो टफेस्ट सब्जेक्ट है ना वो पहले निपटा दो। शुरू में आपके पास छः बजे से लेके साढ़े पाँच उठते हो, छः बजे से छः बजे उठते हो, साढ़े छः बजे से, बेसिकली छः से सात, सात से आठ, आठ से नौ, थ्री आवर्स, थ्री आवर्स हैं आपके पास, प्रीशियस थ्री आवर्स, इसको हम बोलते हैं प्रीशियस थ्री आवर्स। ये प्रीशियस थ्री आवर्स जो है ना, ये आपके टफेस्ट से टफेस्ट सब्जेक्ट के लिए। neet की तैयारी करो, फिजिक्स बहुत टफ लगती है, ये तीन घंटे फिजिक्स को दो, देखना इतना क्लियरली, इतना क्लियरली आपके दिमाग में घुसेगी हर चीज़, क्योंकि फ्रेश हो एकदम, दिमाग लग रहा है। इसके बाद एक घंटा ब्रेक ले लो, नौ से दस ब्रेक, पूरे एक घंटे का ब्रेक। नहाओ धो, नाश्ता करो, मस्त अपना एंजॉय करो एक घंटा। दस बजे फिर बैठ जाओ पढ़ने, दस से ग्यारह, ग्यारह से बारह, बारह से एक, स्टडी टाइम। तीन घंटे हो गए ये भी स्टडी टाइम। ये जो स्टडी टाइम होगा ना, ये अपने उस सब्जेक्ट के लिए दो जो आपका सबसे इजी सब्जेक्ट है, सबसे इजी। जब आप खा लेते हो ना, नाश्ता वाश्ता करके मस्त एकदम से हो जाते हो ना, तो आपको लगता है कि यार कुछ हल्का सा हो जाए, कुछ माइंड को ज़्यादा काम ही ना करना पड़े, आप एक लेथार्जिक मोड में चले जाते हो। ठीक है, ये थ्री आवर्स आप अपने उस सब्जेक्ट को दो। एक से दो फिर से आप ब्रेक लो, ब्रेक लिया। इसमें अब आप इस ब्रेक के अंदर खाना खाओ, लंच करो, पावर नैप लो। पावर नैप मतलब power nap, not a proper sleep. Power nap is something between fifteen to twenty minutes and that's enough. किसी से बात करनी है, अपना रिक्रिएशनल एक्टिविटी करनी है, कुछ भी करनी है, करो, आराम से करो, कोई दिक्कत नहीं है। दो बजे से पाँच बजे तक ये टाइम अपना वो रखो जो जिसमें आप एग्ज़ाम दोगे। अपना एग्ज़ाम दोगे से मतलब है आपकी इस टाइम पे सैम्पल पेपर सॉल्व होना चाहिए, मॉक टेस्ट लगने चाहिए, क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस होनी चाहिए, कुछ भी हो, कुछ भी हो, अपने आप को टाइम बाउंड करके तीन घंटे सिर्फ एग्ज़ाम के मोड में रहना है। इसके बाद फाइव से फाइव थर्टी फाइव से फाइव थर्टी तक आप ब्रेक लो, ब्रेक लो, बाहर घूमो फिरो, ताज़ी हवा खाओ, ग्रीन टी पीनी है, चाय पीनी है, समोसा खाना है, बतियाना है, जो करना है करो। साढ़े पाँच से सात बजे तक एनालाइज करो। एनालाइज क्या करना है, जो आपने पेपर दिया है ना उसमें कहाँ मिस्टेक हो रही है, किस कॉन्सेप्ट में मिस्टेक हो रही है, क्या आप गलती कर रहे हो, और वो टू दी पॉइंट अपना पेपर जो आपकी बुक है जितनी भी है उसमें जाके देखो कहाँ से आप उसे सीख सकते हो। जब आप वो करोगे ना डेली के आपके इतने कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, इतने कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे ना, आपको खुद को नहीं पता होगा कि आपको इतना ईजी लगेगा आपका पेपर। सात बजे से साढ़े सात डिनर कर डालो। इस टाइम पे डिनर आपका हो जाना चाहिए। साढ़े सात के बाद वैसे भी कभी डिनर नहीं करना चाहिए। और since you are a you all are studying, you should have timely meal for yourself. Dinner हो गया, साढ़े सात बजे बैठ जाओ पढ़ने, साढ़े दस। ये जो तीन घंटे हैं ना, ये आपके एक सब्जेक्ट को डिवोट करो, वो उस सब्जेक्ट को डिवोट करो जिसमें आपको लगता है कि यहाँ ज़रूरत है अभी करनी। आपका neet दे रहे हो आप, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो है, फिजिक्स बायो हो चुका है, केमिस्ट्री करोगे अब आप, ठीक है। साढ़े दस से ग्यारह रिवीजन। जितना भी पूरे दिन भर में पढ़ा है ना उसे एक बार देख डालो, रिवाइज कर डालो सारा। रिवाइज कर लोगे ना बहुत ईजीली, बहुत ईजीली आपका governmentexam Crack हो जाएगा। ग्यारह बजे प्लानिंग करो, strategy बनाओ अगले दिन की और सो जाओ। सुबह साढ़े पाँच बजे उठना है, टाइम से सोना भी ज़रूरी है, है ना। आपके पास साढ़े छः घंटे हैं सोने के लिए। पढ़ने के लिए तीन तीन के चार स्लॉट, बारह घंटे, एक घंटा रिवीजन। क्या चाहिए इससे ज़्यादा? ये आप एक बार timetable फॉलो करके देखो। ये लो, स्क्रीनशॉट ले लो इसका।
स्क्रीनशॉट ले लो। इस हिसाब से अपना डे प्लान करो, ठीक है? इस हिसाब से डे प्लान करो और आपको मैं गारंटी देती हूँ, आप दस दिन भी ये timetable, ये प्लानिंग के साथ अपना ट्वेंटी फोर आवर्स डिवोट करते हो ना, मैं गारंटी दे रही हूँ कि आपका एग्ज़ाम कहीं नहीं गया। मैं खुद कह रही हूँ ये। एक बार इस ट्वेंटी फोर आवर productiveness से चल के देखो। अगर ये अच्छा लगा है, आप इसमें, आप ऐसे करना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में प्लीज़ बता के जाना। मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप ये सब फॉलो करके कहीं एक पोजीशन हासिल करोगे, आप आके खुशी खुशी ये लिखोगे कि हाँ हमने ये करा था, मेरे को बहुत खुशी होगी। कोई भी एग्ज़ाम Crack करने के लिए सबसे बड़ी चीज़ होती है अपने अंदर उसके लिए विश्वास लाना, अपने अंदर से खुद को तैयार करना। अपने आप को तैयार करो, आप हर चीज़ कर सकते हो। ये फॉलो करो। कोई और परेशानी है, दिक्कत है, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता के जाना। अभी तक वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पर ज्वाइन करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। Thank you so much.